आपको बताऊंगा कि हिंदी ब्लॉगिंग से आप महीने का कितना कमा सकते हो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि ब्लॉगिंग एक ऐसा काम है जिससे महीने का आप सोच भी नहीं सकते हो कि कितना पैसा इससे कमाया जा सकता है आपके मन में कोश्चन ये आता है कि भाई हम हिंदी ब्लॉगिंग से कितना पैसा महीने का कमा सकते हैं तो यह पूरा जो बात है कमाई वाला यह डिपेंड करता है कि आपके ब्लॉग के उपर जो है कितना ट्रैफिक आ रहा है कितने लोग विजिट कर रहे हैं इतने लोग आपके पोस्ट को पढ़ते हैं आपके ब्लॉग पर जितना अधीक ट्रैफिक होगा आपकी कमाई उतना ही ज्यादा होगा लेकिन यहाँ पर सबसे ज़्यादा ध्यान देनी वाली बात यह है कि आपके blog पर कितना अच्छा आपने content लिखा है इसके अलावा आपके blog पर जितना ज़्यादा post होगा आपका कमाई जो है उतना ज़्यादा बढ़ता रहेगा यहाँ ठीक है तो आपको यहाँ पर अपने blog के उपर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है अपर आपने blog website के उपर 4000 post publish किया है और daily आपके blog पर कम से कम 4000 लोग जो है विजिट कर रहे हैं तो इससे जो है आपके महीने का पूरा खर्चा आसानी से निकल सकता है आपको blogging से पैसा कमाने के लिए जो है उसके उपर उतना ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है आप हमेशा यह सुचोगे कि हमको सिफ कमाना है कमाना है या नि आपको इस पर ध्यान देना है कि हम ज्यादा से ज्यादा अच्छा जो है वहाँ पर content लिखें ज्यादा से ज्यादा पोस्ट करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग यहाँ पर विजिट करें हमारे blog को आके पढ़ें तभी आपका income और तेजी से यहाँ पर बढ़ता रहेगा ज्यादा लोग आपके blog को विजिट करेंगे उतना ज्यादा आपका कमाई बढ़ता रहेगा जान लीजे बात बिलकुल सही है एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर और बताना चाहूंगा कि पहले क्या होता था कि केवल जतने भी blog होते हैं सारे English में होते थे ठीक है लेकिन मतलब है Hindi blogging में बहुत ज्यादा इसकोफ है अभी तो यह शुरुवात हुआ है ठीक है तो अगर आप अभी से अगर इसमें ध्यान दोगे और अपने blog पर Hindi blog पर खासकर अपना ध्यान दोगे तो बहुत ज्यादा इसमें अच्छा खासा केरियर भी आप बना सकते हो यह है बहुत सारे ऐसे अपर्चुनिटी है Google AdSense के अलावा भी जिससे आप बहुत सारा पैसा यहां कमा सकते हो कोई यहां पर कमाई के बारे में ज्यादा नहीं सोचना है आप केवल और केवल जो है अपने blog के बारे में सोचिए और जैसे ऐसे लोग आपके विजिट को ब्लॉ कमपनी इसके उपर क्यों ध्यान देगे बड़े बड़े कमपनी अपने advertisement आपसे क्यों करवाएंगे अगर आपके website पर आपके blog पर कोई traffic आता ही नहीं है इसलिए आप अपने काम के उपर concentrate कीजिए बाकी income के बारे में भूल जाईए अभी income तो आपको इतना मिलेगा कि फिर पल बीत रहे हो सब को भूला कर एक अपना time आपको जरूर निकालना है दिन भड में कि कम से कम एक दो blog आप लिख सकें अपने blog website पढ़ा के ताकि traffic आपका जो है build होता रहे बढ़ता रहे ठीक है कहने का मतलब घड में आपका जैसा भी मतलब की वहाँ पर situation हो उसको भूल भ जरूर लिखिए चाकि traffic वील्ड हो और जब वह ज़्यादा वील्ड होगा तब देखिए आपका income बहुत तेजी से गड़ो होगा फिर आपको समखले वह समखलेगा नहीं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं next video में बहुत बहुत आपका धन्यवाद